हेलो एवरिवन, माइनेम इस अर्विंद कुमार, सर्वेयर्थी डिजिटल पार्ट साला में एक बार फिर आपका बहुत स्वालत है, आज हम पढ़ेंगे रैखित माप, लिनियर मेजरमेंट्स के बारे में, लिनियर मेजरमेंट्स कहां करते हैं, क्यों करते हैं, किस-किस उप सकता परती है, लिनियर मेजरमेंट्स करने के लिए, लिनियर मेजरमेंट्स में सबसे पहले, मैं बताओंगा आप लोगों की लिनियर मेजरमेंट्स होता गया है, तो किनी भी दो बिन्दूओं के बीच की, सीधी दूरी मापने गो, रैखिक माप या लिनियर मेजरमेंट्स कहते हैं बिंदूओं के बीच की रैखिक दूरी कई तरीके से मापी जा सकती है रैखिक माप की किसी भी विदी का चुनाग सर्विक्षन की वांचित परिशुदता पर निर्भर करता है कि हमें रैकित माप के लिए कौन सी विदी का प्रियोग करना है ये सर्वेक्षण की परिसुद्धतापर निर्भर करेगा रैकित माप के लिए जेनरली हम दो पद्धितियों का यूज करते हैं नमबर वन हमारी पद्धिती है, सीधी पद्धिती, सीधी पद्धिती द्वारा, सीधी पद्धिती द्वारा राखे एक माँ, नमबर दो है हमारा, पिरकास किये, उपकरन द्वारा, याउं द्वारा, कोई भी राखे मेजरमेंट्स लेने के लिए, कोई भी राखे मापने के लिए हमारे पास दो पद्धिती ही, नमबर वन सीधी पद्धिती, नमबर दो पिरकास किये उपकरन, सीधी पधिती में जरीब फीते का प्रयोग करके कोई भी रैखिक दूरी को माबते हैं लुण में जा अटरके, जब कि प्रिकासी उप करण में कोई भी प्रिकासी उप करण, जैसे लोलाइट हो गया जरी या फीते का प्रियोग करते ही रैखिक दूरी मापी जाती है रैखिक सीधी पद्धिती द्वारा दूरी मापने के लिए हम पाँच विधियों का प्रियोग करते हैं सीधी पद्धिती में हम रैखिक दूरी मापने के लिए पाँच पादुतियों का यूज़ करते हैं। उन 5 पादुतियों में नमबर 1 है जासे गीडिवी में अभी मैंने बताया , रहखीन दूरी माक में के लिए हमको इसमीं 2 पादुति पिर्योग करें , 2 प्रिकास्यया उपकरन द्वारा रहखुक माक सीथी पद्धिती में हम 5 विदियों का प्रियों करते हैं इसमें सीथी पद्धिती में हमारा नम्बरिन आ जाता हैक गदम द्वारा कदम द्वारा दूरी माँपना जो सीथी पदिती मन्हें हैं Nag me इस में हम कदम दोवारा चल कर जितने भी कदम हम चलते हैं उनको काउंट कर लेते हैं, कितनी आपने इस्ट्राप चलें, माना आपने N नंबर रच क्दम चलें, और फिर एक कदम की ओसत दूरी कल्कुलेट कर लेते हैं, माना ओसत दूरी आपकी आभित, पोसल दूरी एक कदम की आपकी आई एक्स मीटर या एक्स सेंटीमेटर या एक्स यूनिट कोई भी यूनिट हो सकते डिस्टैंस की और उसने कदम चले तो कदम द्वारत टोटल रैखिग दूरी यानि कि कुल रैखिग दूरी आपकी हो जाएगी पुल रैखिग दूरी बराबर नमबर ओफ स्टैक्स जितने उसने कदम चले हैं और साथी साथ इंडू ओसर दूरी जो एक कदम की यह एक्स क्या हो जाएगा आपका टोटल रैखिग दूरी जितनी भी रैखिग दूरी दो पॉइंट के बीच में है वो आपकी कदम दूरा दूरी मापने की विधी से कैल्कुलेट हो जाएगी नमबर दूसरा है इसी में सीधी पद्ती में पदमापक दूरा दूरी मापना नमबर दो है दूसरी पद्ती है पदमापक दूरा दूरी मापना पद्मापक को हम पैसो मीटर बोलते हैं पद्मापक को क्या बोलते हैं मेरे बच्चे पैसो मीटर क्या होता है एक छोटी सी डिवाइस होती है जिसे आप अपने पॉकेट में भी रच सकते हैं और पैर में भी बांग सकते हैं जो काउंट करता है नंबर और स्टेप्स जब कोई आदमी पैदल चलता हैं ग्राउंड पर या कहीं पर भी पैदल चलता है तो पदमापत का क्या तार्य होता है वो steps को count कर लेता है जो सीधी पदति के अंतरगत आपने पढ़ा था अभी इस सीधी पदति का steps खुद सरवेक्षक count करता है तो कि पदमापत पैसो में कर एक device से जो number of steps count करके चलता है count करने के बाद जब आपके पास number of steps आ जाएंगे तो उससे आप एक कदम की ओसत दूरी निकाल लेंगी एक कदम की ओसत दूरी आने के बाद आप number of steps जो आए है उस ओसत दूरी को number of steps से multiply करके total दूरी calculate कर सकते है यानिकि आपकी पैसो मेटर की सहायता से total रेखिक दूरी आपकी आजाएगी इसमें तीसरी पदिती जो होती है वो होती है पैडो मेटर दूरी आपना number 30 मिश्रा CV पदिती द्वारा देखिक मापन के अंचर गती इसनी पदिती है पैडो मेटर द्वारा दूरी मापना पैडो मेटर पैडो मेटर भी गया है एक छोटा सा घड़ी जैसा डिवाइस होता है जिससे आप अपने पोकेट में भी रख सकते हैं और साथ ही साथ अपने पैर में भी बांग सकते हैं पैडो मेटर जैसा मैंने बताया था इससे पहली अगर मैं भी धी देखूं कदम द्वारा दूरी मापना इसके जाता है अपने नमबर ओव इस्टैप्स खुद ही काउंट करने थे सब एक चब करने दूसरे में जाता नमबर ओव इस्टैप्स जितने उसमें कदम चले पद टोटल दूरी को कैलकुलेट करके ही बताता है अगरी पैडो मेटर जाये ना तो यह नमबर ओव इस्टैप्स काउंट करेगा ना कोई आपको ओवसक दूरी चेक करने यह तोटल जितना भी आपने डिस्टैंस कवर किया है ग्राउंड पे चलके वो टोटल डिस्टैंस को ब बताता है टैडो मेटर नमबर चार है इसमें चक्कर मापी और चाल मापी द्वारा दूरी पापना सीधी पधती क्या एंदर का थी नमबर चार है चक्कर मापी चकर मापी चकर मापी और चार मापी द्वारा दूरी मापना यह भी सीधी पधती के अंतर्गत अपना जाने वानी ओर्थ नमबर की विधी है जिसमें हम क्या करते हैं जैसे कोई circular wheel है मारा तो wheel क्या होता है उसमें क्या revolution काउंट करते हैं revolution count करते समय जितना एक revolution में उसने distance चला होता है उसकी उस distance की गुणा आप number of revolution से कर देते हैं यानि कि चक्करम आपी क्या है एक ऐसा उपकरण होता है जो किसी पहिये पर लगाया जाता है और वो पहिये के परिकरमा दर्ज करता रहता है जब आपको पहिये के परिकरमा मिल जाएंगे तो आप उसकी परिधी निकाल सकते हैं अगर एक चक्कर की परिधी आप निकाल सकते हैं तूपाई आज से ये परिधी का formula हो गया तो जब आप परिधी एक पहिये के निकाल लगे तो तोटल जितनी भी उसने चक्र बनाए हैं उसकी परिदी की उस चक्र, number of round जितनी भी आए हैं उनसे परिदी के एक परिदी के distance की गुड़ा कर देंगे उससे आपको चक्रमापी से टोटल रैखिक दूरी मिल जाएगा तो अगर हम देखें तो चक्रमापी क्या एक ऐसा उपकरन है जो पहिये पर लगाया जाता है और वो पहिये के परिकर्मण अपने अंदर दर्ज करता रहता है जबकि चालमापी क्या है परिकर्मण में पहिये की परिदी के बराबर पाठ्यांग बताता है जाने कि चालमा पी क्या है? Speedometer जो बाइक में, car में लगा होता है उसमें क्या होता है? Number of revolution ने ही count करता है वो total distance को बता आता है आपने जैसे bike में देखा होगा car में देखा होगा या कोई भी motor vehicle है उसमें आपने देखा होगा speedometer लगा होता है जो आपका total distance cover दिखाता है कितनी आपने रैखिक दूरी cover की गए नमबर पांच है मेली जो हमें इस chapter में पढ़ना है नमबर पांच में विधी सीधी विधी के अंतरगती वह विधी है जो हमें मेली इस chapter में पढ़ना है रैखिक माप के अंतरगत जरीब या फीते द्वारा दूरी मापना है नमबर पांच क्या है जरीब या फीते द्वारा दूरी मापना है नमबर पांच जो है वो सरवादिक इंपोर्टेंट पद्धिती है सीधी पद्धिती के अंतरगत क्योंकि हमें सर्विक्षण में यही पधिती अपना करके कोई भी रैखिक दूरी का मेजरमेंट करना है कोई भी रैखिक दूरी को मापना है और रैखिक दूरी को मापने के लिए हम सबसे पहले जरीब का परियोग करते हैं लेकिन अगर बहुती परिसुदिता के साथ उस दूरी को मापना है तब हम जरीब के इस्थान पर फीते का प्रियोग करते हैं क्योंकि जो फीता होता है वो जरीब से अधीग परिसुद उपकरण होता है जिसकी सहायता से हम कोई भी रैखिक दूरी माप सकते हैं पाचो पधितिया जो सीवी पधिती के अंतरगरत अपना ही जाती है कोई भी रैखिक दूरी मापने के लिए वो के लियर है प्रादी पदिती में आप कदम काउंट करते हैं एक कदम की ओसक दूरी से गुड़ा कर देते हैं और साध़ दूरी जो होती है एक कदम की उसे नमबर 4 सब्सक्राइब जितने उसने कदम देते तो आपके पास टोटल रैकिक दूरी आister बार्ञारण होता एक डिवासFraktion हे डिवाइस से एक ऋपकरती है जो आपके पास शब्सक्राइब पास खुन करता है और उसने हम रैकिक दूरी निकाल सकते हैं, नमबर 3 है पेड़ो मीटर द्वारा दूरी मापमा, पेड़ो मीटर एक ऐसा उपकरण होता है, जो टोटल दूरी को कैलकुलेट करके ही हमको बताता है, नमबर 4 चक्करमापी वा चालमापी द्वारा चक्करमापी का है यह नमबर ओफ रिवोलुशन, यानि यह परिकिरमड जो होते हैं पैए कि उनको प्राउम करता है, उसके बाद आप उसकी परीध ही निकाल लेते हैं, एक पैए एक रिवोल उससे गुणा कर देंगे, तो आपके पास टोटल रैखिक दूरी आ जाएगे, उसके बाद चालमापी द्वारा दूरी मापना तो चालमापी, आप जानते हैं, जैसे स्पीडोमीटर होता है, वोटर वीकल में, बाइक में आपने देखा होगा, कार में आपने देखा होगा तो वो क्या है, टोटल रैखिक दूरी को खुद बख़ुद कैल्कुलेट करके आपको बताता है, में जो सबसे इंपोर्टेंट है, इसके अंतरगर को है, जरीब या फीते द्वारा दूरी मापना, तो जरीब या फीते की सहरता से हम रैखिक दूरी मापते हैं, सकता पड़ती है, ये टोपिक मैं कर डिसकस करूँगा, आज के लिए इतना ही गाफी है, थैंक यूँ